मैं इस टेम जम्मू के उधेवाला में हूँ और उधेवाला से अगर बात की जाए तो यहां पर पढ़ने वाला जम्मू कश्मीर बैंक की जो ब्रांच आप मेरे बिल्कु सामने देख रहे हैं इस ब्रांच को भी बंद कर दिया गया है और इसका कारण यह है कि यहां पर एक जो की यहां पर ट्रांसेक्शन के लिए आया था और उसके इलावा यहां से अपनी ATM कार्ड लेने आया हुआ था वो करोना वायरस पॉजिटिव आया और उसके बाद पूरी ब्रांच को बंद कर दिया गया है आपको मैं पहले भी बता दूँ कि इसी तरह से जम्मू कश्मी भी आया था और उसके बाद जो है ब्रांच बंद कर दी गए थी इसी तरह से जम्मू कश्मीर बैंक की जो उदे वाला ब्रांच है यहां पर भी एक शक्स जो की अपना ATM यहां से लेने आता है और उसके इलावा एक ट्रांसेक्शन भी यहां पर करता है जिसके बाद वो शक जो है उसका क्रोना वायरस पॉजिटिव आता है और उसके बाद एतिहातन तोर पर और गाइड लाइन्स के हिसाब से इस बैंक को फिलाल बंद रखा गया है अब कितने दिन बंद रखते हैं वो तो बैंक अथॉरिटीज ही बताएंगी लेकिन फिलाल अभी बैंक को बंद ब्राँच इसलिए बंद की है क्योंकि एक अकाउंट होल्डर यहां का पॉजिटिव आया है क्योंकि केई सोशल मीडिया पर इस तरह की खबरे आपको सुनने को मिल रही होंगी कि उदेवाला ब्राँच से कुछ इंप्लॉई जो हैं पॉजिटिव आया है तो वो सरसर फेक है वो बेसलेस खबरे हैं इसलिए रियूमर्स के उपरा बिल्कुल बिलीव मत करें इस ब्राँच को बंद इसलिए किया गया है क्योंकि यहां पर एक अकाउंट होल्डर वो पॉजिटिव आया है जो यहां से ट्रांसेक्शन करवा के गया था इसके बाद इस ब्राँच को जम्मू कश्मीर बैंक की उधे वाला ब्रांस को जो है फिल्हाल बंद किया गया है आशीश कोली क्यारमन अशोक श्रोतराजी के साथ जेके मीडिया के लिए उधे वाला से जैहिन